सो, आज की इस video पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप inshot app में trending lyrics status video editing कर सकते हो कुछ इस तरह का। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना अगर आप भी inshot में लिरिक्स वीडियो बनाना चाहते हो। और बिना टाइम वेस्ट के अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो lyrics video editing हम करने वाले हैं inshot app में। सो सबसे पहले आप अपने inshot को ओपन कर लेना, कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। Then यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे, सिंपली सा आप वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद न्यू के ऊपर आपको क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आपको वीडियो, फोटो एंड ऑल का एक सेक्शन दिखेगा, ठीक है। तो आप सिंपली सा फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर आ जाना एंड यहाँ पे अपने फ़ोटोज़ को आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेते हैं, आप भी कर लेना, उसके बाद डन कर देना है। तो फ़ोटोज़ ऐड हो जाएंगे, ठीक है। अब इनका जो रेशियो है उसे आपको सही करना होगा। तो रेशियो को एडिट करने के लिए आपको जस्ट यहाँ पे कैनवास के ऊपर क्लिक करना होता है। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो सारा रेशियो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब के लिए बनाना चाहते हो तो sixteen is to nine select कर लेना। अगर आप व्हाट्सएप स्टेटस के लिए या फिर इंस्टाग्राम रील के लिए बनाना चाहते हो तो nine is to sixteen select कर लेना। उसके बाद ये वाला जो ऑप्शन है ना, इसकी मदद से आप पूरा फोटो को पूरा स्क्रीन में फिल कर लेना, ठीक है। फिल हो जाने के बाद थोड़ा सा एडजस्ट करने का मन हो तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। उसके बाद अप्लाई टू ऑल के ऊपर क्लिक करना, ये वाला बटन के ऊपर, ठीक है। तो सारा फोटोज़ में जस्ट ये सेम चीज़ एडिट हो जाएगा। मीन्स सारे फोटोज़ को आपको मैनुअली यहाँ पे एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा, सारा एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले अपने फ़ोटोज़ को यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ अपने फ़ोटोज़ का ड्यूरेशन को आपको फिक्स करना होगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये वाला जो हमारा फ़ोटो है इसका ड्यूरेशन फाइव सेकेंड तक है। अगर आप रखना चाहोगे तो रखना, बट फाइव सेकेंड कुछ ज़्यादा ही होता है, इसलिए आप इतना ना रख के इसे थ्री के आसपास रख देना, थ्री सेकेंड परफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो थ्री सेकेंड के आसपास हमने रख दिया। सेम काम हम यहाँ पे सारे फ़ोटोज़ के साथ कर देंगे, ठीक है। सभी को अप्रॉक्स थ्री सेकेंड में फिक्स कर देंगे और उसके बाद आप देख सकते हो काफ़ी बेटर लग रहा है। मतलब कि पाँच सेकंड तक एक ही फ़ोटो चलेगी तो उतना अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हम थोड़ा सा ड्यूरेशन को कम कर दिए हैं। उसके बाद आपको ट्रांजिशन यूज़ करना है, क्योंकि इस तरीके से अगर ये स्विच हो जाएगा तो देखने में उतना अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पे ट्रांजिशन का एक बटन दिख रहा होगा, आप इसके ऊपर क्लिक करना। क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे आपके सामने ट्रांजिशन आ जाएंगे। लाइक यहाँ पे जूम इन है, जूम आउट है, और भी यहाँ पे ग्लिच इफेक्ट्स हैं काफ़ी सारे, कुछ इस टाइप के ग्लिच इफेक्ट, कुछ ऐसा ग्लिच इफेक्ट, ठीक है। एंड कुछ इस तरीके के सिनेमैटिक इफेक्ट्स भी आपको मिल जाएंगे। साथ ही में यहाँ पे ऐसा जूम वाले, मीन्स काफ़ी सारे इफेक्ट्स यहाँ पे हैं, आप इनमें से किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जस्ट जूम इन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। और हाँ, जो भी आप सेलेक्ट करो ना उसका ड्यूरेशन आप यहाँ से इंक्रीज़ कर देना, ठीक है। इंक्रीज़ कर देना पूरा मैक्स एंड उसके बाद डन कर देना। तो आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का हमारा जो फोटो है वो यहाँ पे ऐड हो गया, एनिमेशन इसमें ऐड हो चुका। सेम काम आपको सारा ट्रांजिशन वाले बटन के ऊपर जाके कर देना है। मतलब कोई एक अच्छा सा आप यहाँ से सबसे पहले ट्रांजिशन सेलेक्ट कर लेना, फिर इसका जो ड्यूरेशन होगा उसे मैक्स करके डन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम ऐड कर लेते हैं एंड डन कर लेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का एनिमेशन हमारा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब लिरिक्स वीडियो एडिट करने के लिए या फिर लिरिक्स लिखने के लिए आप यहाँ पे दो काम कर सकते हो। एक तो आप डायरेक्टली यहाँ पे म्यूजिक ऐड करो, फिर म्यूजिक के अकॉर्डिंग खुद से आप यहाँ पे लिरिक्स को लिखो, जो कि एक काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम जस्ट इग्नोर करेंगे और एक शॉर्टकट ट्रिक को यूज़ करेंगे। आप क्या करना कि बना बनाए हुआ लिरिक्स को यूज़ कर सकते हो। मैं आपको कुछ लिरिक्स दिखाता हूँ। आप सिंपली से यहाँ पे पीआईपी के ऊपर क्लिक करना, इसके ऊपर क्लिक करके आपको कुछ इस तरीके का लिरिक्स वीडियो को यूज़ करना है, ठीक है। ये जो लिरिक्स वीडियो होते हैं ये आपको यूट्यूब और पिंटरेस्ट एप्लीकेशन, ये दो प्लेसेस पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप का जो लिरिक्स वीडियो होता है देखने में भी काफ़ी अच्छा होता है और इसे यूज करना भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है। अगर आपको खुद से यहाँ एडिट करने जाओगे तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगी, मेहनत भी लगेगी, बट ये शॉर्टकट होता है, ठीक है। तो आप ये यूट्यूब से गेन कर सकते हो और आपका जो फेवरेट सॉन्ग है ना, उस सॉन्ग का भी आपको लिरिक्स यूट्यूब पे मिल जाता है। तो इसलिए आप यूट्यूब से जाके जस्ट लिख देना ब्लैक स्क्रीन जो भी आपका सॉन्ग होगा लिरिक्स वीडियो, ठीक है, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसे गेन कर सकते हो। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसे आखिर यूज कैसे करना है। तो इसे आपको डायरेक्टली यूज नहीं करना है, आप सबसे पहले यहाँ पे जस्ट पीआईपी के ऊपर आ जाना। इसके ऊपर आने के बाद आपको एक पीएनजी ऐड करना है, ठीक है। फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके जस्ट इस पीएनजी को आप सेलेक्ट कर लेना। इसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से इसे गेन कर सकते हो, ठीक है। इस वाले पीएनजी को सेलेक्ट करके इसे पूरा अच्छे तरीके से स्क्रीन में फिल करके नीचे में आप इसे फिक्स कर देना, ओके। फिक्स हो जाने के बाद इसका ड्यूरेशन पूरा लास्ट तक रखना है, जहां तक आपका फ़ोटोज़ का ड्यूरेशन होगा, ओके। तो ये वाला ऐड हो जाए, उसके बाद आपको यहाँ पे लिरिक्स वीडियो को ऐड करना है। तो लिरिक्स वीडियो ऐड करने के लिए फिर से पीआईपी के ऊपर क्लिक करना और इस बार वीडियोज वाले सेक्शन के ऊपर जाके जो भी लिरिक्स वीडियो को आप यूज़ करना चाहोगे उसे सिंपली से सेलेक्ट कर लेना। और हाँ, इस टाइप के कुछ लिरिक्स वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहां से भी इसे गेन कर सकते हो, ठीक है। तो ऐड कर लेने के बाद आप जस्ट यहाँ स्क्रॉल करना एंड ब्लेंड का एक ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और स्क्रीन को सेलेक्ट करके जस्ट डन कर देना है, ठीक है। उसके बाद इसे आपको नीचे में यहाँ पे फिक्स कर लेना है, ओके। अपने वीडियो को और बेटर बनाने के लिए आप यहाँ पे कोई ओवरले यूज़ कर सकते हो। तो प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करके कोई ओवरले को आप सेलेक्ट कर लेना। इस टाइप का ओवरले आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, कुछ का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से भी इसे गेन कर सकते हो। अब इसका ब्लैक पार्ट हटाने के लिए आप जस्ट ब्लेंड वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना एंड यहाँ से स्क्रीन सेलेक्ट करके डन कर देना है, ठीक है। तो इसका ब्लैक पार्ट भी हट जाएगा और आप देख सकते हो कम्प्लीटली हमारा यहाँ पे लिरिक्स वीडियो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप कुछ चीज़ें एडजस्ट भी कर सकते हो, जस्ट लाइक आपका जो ये लिरिक्स है इसे थोड़ा सा साइज इंक्रीज कर देना तो ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है। एंड उसके बाद इसे थोड़ा अच्छे से एडजस्ट कर देते हैं, देन डन कर देना है। उसके बाद अपने फ़ोटोज़ को भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल फिल्टर पे आप जाना, एडजस्ट के ऊपर आप जाओगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले आप ब्राइटनेस को थोड़ा कम कर देना सो डेट कि आपने जो भी ओवरले ऐड किया है या फिर लिरिक्स वीडियो ऐड किया वो हाईलाइट हो सके, अच्छे से दिखे, ठीक है। उसके बाद सेचुरेशन को आप यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लगेगा, ठीक है। एंड इधर आपको एक शार्पेन का ऑप्शन मिलेगा, इसे भी आप इंक्रीज़ कर देना तो फोटो की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी इन्हेंस हो जाएगा। उसके बाद ये अप्लाई टू ऑल का जो ऑप्शन मिलता है इसके ऊपर आप क्लिक कर दोगे तो सभी में ये अप्लाई हो जाएगा। सभी फ़ोटो को आपको एक एक करके एडिट नहीं करना पड़ेगा। और हाँ, एक चीज़ आप और कर सकते हो, यहाँ पे ये जो विंटेज का ऑप्शन मिलता है ना, इसके ऊपर जाके इसे थोड़ा सा इंक्रीज़ करके जस्ट डन कर देना और इसे भी अप्लाई टू ऑल पे ही कर देना, ठीक है। तो आप देख सकते हो हमारा जो लिरिक्स वीडियो है बिल्कुल परफेक्टली एडिट हो चुका। अब इसे डिवाइस में सेव करने के लिए जस्ट आपको यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करना है। रेजुलेशन फ्रेम रेट सारा सही रहता है, ठीक है, तो कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सेव के ऊपर क्लिक कर देना, सेव हो जाएगा। तो मिलते हैं वो अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।